अस्सलाम वालेकुम उम्मीद है आप सब लोग इंशाअल्लाह खैरियत से होंगे। आज की रेसिपी एक बहुत ही मज़ेदार से Arabian pudding डेज़र्ट की है। And this is the only dessert which is only made of bread and milk in just 15 minutes. और इसमें एक एक्स्ट्रा रेसिपी आपको मैं rabdi Milk बनाने की भी सिखा रही हूँ, जो कि आप इसी रेसिपी में सीख सकेंगे। तो जब ये तैयार होती है तो एट अ टाइम आपको ये फ़ील ही नहीं होता कि ये रबड़ी है या ये ब्रेड है या ये arabian dessert है, यानी इसमें तीन चीज़ों का जायका मौजूद है। और ये तमाम रेसिपी जस्ट 15 मिनट्स में रेडी होती है। बहुत ही कम इसमें चीज़ें इस्तेमाल हुई हैं और बहुत ही आसान तैयार होती है। रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमें चाहिए एक बाउल, उसमें हमने ली है 200 ml of Dairy Cream। आपकी आसानी के लिए मैं ब्रांड भी बता रही हूँ, मिल्क पैक क्रीम मैं यूज़ कर रही हूँ। क्रीम को अनपैक करने के बाद मैं इसमें डालूँगी वन tablespoon तक Icing Sugar। आपके पास Icing Sugar नहीं है, आप इसमें चीनी डाल लें, कंडेंस Milk डाल लें। इसके अलावा आप इसमें डाल सकते हैं ब्राउन शुगर भी। और इसको अच्छे से मिक्स कर लें और इसको फ्रिज में रख दें। इसको हमने बाद में विस्क करना है। अब हम लेते हैं कुकिंग पॉट, लेकिन कुकिंग पॉट के लिए शर्त ये है कि वो खुले मुंह वाला हो, यानी वो ओपन हो, ताकि जब हम इसमें rabdi Milk तैयार करें तो इसमें स्पेस ज़्यादा हो। मैंने इसमें दो कप दूध डाला है, एक कप मैंने घर का दूध यूज़ किया है, एक कप मैंने ओलपर्स Milk यूज़ किया है। इसको हम गर्म कर लेते हैं। उसके बाद हम इसमें डालते हैं टू tablespoon तक चीनी। अगर आपके पास चीनी का ऑप्शन यानी आपको पसंद नहीं है तो आप कंडेंस Milk यूज़ कर लें, केसरी यूज़ कर लें, कैरामल सॉस यूज़ कर लें इसमें। फिर जब इसमें थोड़ा सा दूध गर्म हो गया तो मैंने इसमें डाले हैं Saffron के धागे, two pinches of cardamom powder. उधर हमारा दूध जो है वो उबल रहा है और मैं इसके जो मलाई है इसकी वो इसके साइडों पे लगा रही हूँ ताकि इसमें थोड़ा सा लच्छे बनने शुरू हो जाए। और फिर हमने ली है टू tablespoon ड्राई Milk और उसमें हमने वन tablespoon जो नॉर्मल दूध होता है वो इस्तेमाल किया है, उसका हमने थिक सा पेस्ट बनाना है। और अब हमने इसको उबलते हुए दूध में डाल देना है। ये एक क्विक rabdi Milk बनाने की रेसिपी है। जितने भी लच्छे बन रहे हैं मैं उसको साथ साथ दूध में मिक्स कर रही हूँ ताकि दूध थिक हो जाए। इसको हमने तकरीबन वन एंड हाफ ग्लास तक रिड्यूस करना है। उसके बाद हमने इसमें कुछ Dry fruits डाले हैं चॉप करके। साइडों से जो दूध के लच्छे हैं वो भी मैं इसमें मिक्स करती जा रही हूँ। हमने तकरीबन ठंडा होने के लिए रख देना है ताकि वो वार्म, बस ज़्यादा गर्म भी ना हो, ज़्यादा ठंडा भी ना हो। तो मैंने अच्छे से पेंट लिया ताकि वो डबल इन साइज़ हो जाए। उसके बाद मैंने ली है प्लेन जो ब्रेड होती है, उसके हमने किनारे काट लेने हैं। इसको मैं चौ चौकोर शेप में काट रही हूँ। आप उतनी ब्रेड लीजिए जितनी आपको चाहिए या जितनी आपकी डिश में ज़रूरत हो।
जो एजेस आप काट रहे हैं उनको ज़ाया मत करें, उनको आप रोस्ट करके उसके क्रम्स बना लें। और जितनी ब्रेड आपको चाहिए उन तमाम के किनारे अलग करके उनको साइड पे रख दें। अब आप सर्विंग डिश लें। Is one of my favourite dish. में एक लेयर बनाते हैं ब्रेड की और उस पर हम डालेंगे जो हमने रबड़ी Milk तैयार किया है वो। Milk को हम बस वार्म रखना है, ज़्यादा ठंडा और ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। अच्छे से इसको Milk में सोक कर लेते हैं। और अब जो हमने cream पेंटी हुई है, जिसको हमने पेंट के डबल इन साइज़ कर दिया है, यानी थोड़ा सा उसको हमने पीक्स दिए हैं, वो उसकी लेयर बना लेते हैं। उस पर ऊपर से हम Dry fruits डाल देते हैं और अगेन हम ब्रेड की लेयर बनाएंगे। अगेन rabdi Milk and जो फाइनल लेयर होती है वो थोड़ी थिक हम बनाएंगे cream की। अच्छे से इसको फैला लें और ऊपर से इसको Dry fruits से गार्निश कर लें। ये एक बहुत ही मज़ेदार सा डेज़र्ट है और इसको Arabian pudding कहते हैं या Arabian bread pudding dessert. बनाने में मुझे जस्ट 15 मिनट्स लगे हैं। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत मज़ेदार है। इसमें एट अ टाइम रबड़ी का टेस्ट भी है और कोई कह नहीं सकता कि ये ब्रेड से बनी है। तो I hope आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। इंशाल्लाह मैं फिर किसी अच्छी सी रेसिपी के साथ हाज़िर होंगी। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें, अपना ख्याल रखिएगा। allah हाफिज़। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक, कमेंट, शेयर और मुझे फ़ीडबैक देना ना भूलिएगा।